नफरत की आग में जल रही पूरी दुनिया पर जंग के बादल मंड़ाने लगे है युद्ध की आहड से आस्मान में खौफ पस रहा है तो जमी पर है जंग का पहरा क्योंकि दुनिया का सबसे ताकतवर मुल्क के रास्पती डुनाल्ड टुम्प ने युद्ध की चिंगारी भड़का दी है गुरुवार को इरान दवारा अमेरीकी ड्रोन मार गिराये जाने के बाद दोनों देशों के बीच विवाद गहरा गया है इरान पर सैन ने कारवाई करने के एलान के बाद टुम्प ने चेटावनी भरे लहजे में कहा कि कारवाई इसले नहीं की क्योंकि इसमें 150 आम नागरिक मारे जाते हमारी इरान में तीन जगों पर हमला करने की योजना थी डोन इंटरनाचनल एर स्पेस में मार गिराया गया मुझे यह अच्छा नहीं लगा इस मामले पर इरान का कहना है कि डोन ने उसके एर स्पेस का उलंगन किया है वहीं वाशिंग गटन इरान के अस बात से अैbbles बात नहीं करता है ट्रम्प बारबार इरान पर कारवाई करने की चेतावनी दे रहें तो वहीं युद्ध की भड़की जिंगारी से पुरी दुनिया की सांसे अटकी हुई